Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी नॉवेल की जिसे लिखा है इंडियन english राइटर ने और जो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर रही थी इंडिपेंडेंस के पहले ये लिखी गई थी और ये बेसिकली सोशल रियलिज्म की थीम पर बेस्ड है और ये जब पब्लिश होने को गई थी तो इसको 19 ब्रिटिश पब्लिशर्स ने इसको रिजेक्ट किया था। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे Untouchable के बारे में जिसे लिखा है Mulk Raj Anand ने। तो आज हम बात करने वाले हैं Mulk Raj Anand की बहुत ही फेमस नॉवेल Untouchable के बारे में, जो उनकी पहली नॉवेल थी। जी हाँ दोस्तों, ये Mulk Raj Anand की फर्स्ट नॉवेल थी और ये पब्लिश हुई थी 1935 में। और जो सबसे बड़ा फैक्ट इस नॉवेल के साथ जुड़ा हुआ है वो ये है कि इस बुक को 19 ब्रिटिश पब्लिशर्स ने रिजेक्ट किया था। देन बाद में ई एम फॉस्टर के एफर्ट के बाद ये पब्लिश हुई थी 1935 में। और इसका प्रीफेस की बात करें तो इसका प्रीफेस लिखा है ई एम फॉस्टर ने। जी हाँ दोस्तों, Mulk Raj Anand के फ्रेंड थे ई एम फॉस्टर, उन्होंने इस बुक को पब्लिश करने में उनकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी। देन ये 1935 में पब्लिश हुई थी और इसका प्रीफेस भी ई एम फॉस्टर ने लिखा था। अगर बात करें कि Mulk Raj Anand को इस नॉवेल को लिखने का आइडिया कहाँ से आया, कहाँ से उनको इंस्पिरेशन मिली इस नॉवेल को लिखने के लिए, तो ये बेसिकली उनके ही घर में एक फैमिली में एक ट्रेजिडी हुई थी। ऐसा हुआ था कि जो इंडिया के कास्ट सिस्टम की वजह से उनकी एक आंट थी, उन्होंने सुसाइड कर ली थी। एक्चुअल में हुआ क्या था कि उनकी आंट ने मुस्लिम वीमेन के साथ अपना मील यानी कि भोजन शेयर कर लिया था और जिसके बाद उनको एक्स कम्युनिकेट कर दिया गया था, उनका बहिष्कार कर दिया गया था फैमिली के द्वारा और बाद में इससे तंग आकर उन्होंने सुसाइड कर लिया था। ये बात का असर बहुत ज़्यादा पड़ा था Mulk Raj Anand पर और इससे ही इंस्पायर होकर के उन्होंने इस नॉवेल द Untouchable को लिखा था। अब बात करें नॉवेल की सेटिंग की और इसकी थीम की, तो ये जो नॉवेल है इसकी स्टोरी सेट है नॉर्थ इंडियन टाउन में जिसका नाम है बुलाशाह। बुलाशाह नाम की एक फिक्शनल टाउन है, वहाँ पर ये इस नॉवेल की जो स्टोरी है वो सेट की गई है। और ये नॉवेल जो है वो बेसिकली जो इसका प्रोटैगनिस्ट है, जो Bakha है, उसके लाइफ की एक दिन की कहानी ये नॉवेल बताती है। और Bakha क्या है, वो एक यंग sweeper है और Bakha सन है लाखा का। लाखा जो है वो बुलाशाह नाम का जो टाउन है वहाँ पे जो सभी स्वीपर्स हैं उनका वो हेड है। इस नॉवेल में बताया गया है कि एक दिन के अंदर कैसे बहुत सारी बुरी चीज़ें, सैड थिंग्स घटित होती हैं Bakha के साथ और जिससे वो अपने आप को ग्रो अप फील करता है और अपने बारे में सोचना शुरू करता है। ये बेसिकली इस नॉवेल का थीम है। अब बात कर लेते हैं इस नॉवेल के characters की। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर और इस नॉवेल का प्रोटेगनिस्ट है Bakha। Bakha जो कि एक 18 साल का एक sweeper है और नॉवेल का प्रोटेगनिस्ट है और वो बेटा है लाखा का और उसके ब्रदर इसमें दिखाया गया है राखा को और सोहिनी उसकी सिस्टर है।
तो वो बड़ा भाई है राखा का और सोहिनी का, और उसके फादर का नाम है लाखा। अब सेकंड इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है लाखा, जो कि फादर है भाखा का, सोहिनी का और राखा का, और वो जमादार है, बेसिकली हेड स्वीपर है बुला शाह का, और उसकी वाइफ की डेथ स्टार्टिंग में ही हो जाती है और जिसकी वजह से वो बाद में लेज़ी हो जाते हैं। सोहिनी इस नॉवल की थर्ड इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, जो कि भाखा की यंगर सिस्टर है और लाखा की सबसे छोटी बेटी है। She is very beautiful and lusted after by man across the town. और उसने अपने माँ को बहुत ही छोटी सी एज में, यंग एज में ही खो दिया है और इस वजह से सोहिनी बैलेंस नहीं फील कर पाती अपनी लाइफ में। वो डोमेस्टिक वर्क भी करती है और अपना डेली टास्क भी करती है एज ए स्वीपर। और सोहिनी ही इस नॉवल की ऐसी कैरेक्टर है जिसके साथ सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता है पूरी स्टोरी में। जैसा कि पहला उसका जेंडर है कि वो फीमेल है और दूसरा उसका आउटकास्ट स्टेटस का होना। इन दोनों वजह से वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से इस पूरे नॉवल में एक्सप्लॉइट की जाती है। फोर्थ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है राखा, जो कि भाखा का यंगर ब्रदर है और लाखा का मिडिल चाइल्ड है। राखा भी ऐसे एज ए स्वीपर वर्क करता है, but he is less motivated than Bakha, just because वो भाखा की तरह अपने डेली टास्क को करने से बचना नहीं चाहता है और वो कास्ट सिस्टम को पनिश करने के बारे में भी नहीं सोचता है। वो भाखा की तरह इस मामले में बिल्कुल नहीं है और राखा को एक तरह से कह सकते हैं a true child of the outcast colony. Next important character हैं चरत सिंह, जो कि एक हवलदार हैं और एक इंडियन ऑफिसर हैं ब्रिटिश आर्मी में, और वो एक वेल रिस्पेक्टेड हॉकी प्लेयर भी हैं और वो अपने टाउन में हर जगह हाई कास्ट स्टेटस में प्रेस भी किए जाते हैं अपने स्टेटस को लेकर के। और दूसरी तरफ वो भाखा को बहुत ही अच्छे से ट्रीट करते हैं, पोलाइट वे में ट्रीट करते हैं। वो उसको एक पॉल्यूटिंग मॉन्स्टर की तरह से नहीं देखते हैं, बल्कि वो उसको एज ए सर्वेंट ही ट्रीट करते हैं। और बाद में इस नॉवल के लास्ट में देखते हैं कि चरत सिंह जो हैं वो बाका को एक हॉकी स्टिक भी गिफ्ट करते हैं और वो उसके साथ कॉफ़ी भी शेयर करते हैं, टी भी शेयर करते हैं बाका के साथ, जो कि हाई कास्ट काइंडनेस का बहुत ही रेयर एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाई पड़ता है और जिसकी वजह से बाका बहुत ज़्यादा अच्छा फील करता है, गुड फीलिंग उसके अंदर आती है। और बाका ये फील करता है कि वो इस तरीके से अगर सभी लोग उसको ट्रीट करें तो उसको स्वीपर होना अपनी लाइफ में बुरा कभी नहीं लगेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है कर्नल हचिनसन, जो कि एक मिडिल एजेड ब्रिटिश सेटलर है इंडिया में और वो साल्वेशन आर्मी के लीडर भी थे हिमालयन रेंज में। और कर्नल हचिनसन वहाँ की बुल्ला शाह की लोकेलिटी को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, इस वजह से वो इंडियन ड्रेस को धारण करते हैं और वो टूटी फूटी हिंदी भी बोला करते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है पंडित कालीनाथ, जो कि एक ब्राह्मण है और वो बहुत ही बड़े प्रोमिनेंट प्रीस्ट हैं उस टेंपल के और बुल्ला शाह के जो एक टेंपल है वहाँ के बहुत बड़े प्रीस्ट हैं और वो एक हाई कास्ट स्टेटस से बिलोंग करते हैं और उनको इस नॉवल में बहुत ही अनजेनरस, लेचरस और बॉडली फीलिंग कंज्यूम करने वाला बताया गया है, दिखाया गया है। और जब वो सोहिनी की हेल्प करते हैं वेल से पानी देने में, तो उसके बाद वो उनसे उससे डिमांड करते हैं कि वो आए और उनके टेंपल को क्लीन करे, जहाँ पर वो उसको सेक्सुअली असॉल्ट करते। जब सोहिनी प्रोटेस्ट करती है तो पंडित कालीनाथ चिल्लाते हैं कि सोहिनी ने उनको पॉल्यूटेड कर दिया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है लक्ष्मण, जो कि एक यंग ब्राह्मण है और वो भी बुला शाह नाम के विलेज में रहता है। वो स्टार्टिंग में सोहिनी से अट्रैक्ट होता है और वो दोनों, वो और सोहिनी ऑफन ही अक्सर ही इंगेज होते हैं म्यूचुअल फ्लर्टेशन में। बट पंडित कालीनाथ वो जो है सोहिनी को खुद के लिए चाहते हैं और वो जल्दी ही इस इन दोनों के रिलेशनशिप पे स्टॉप लगा देते हैं। और लक्ष्मण जो है वो दूसरा हाई कास्ट हिंदू है जो कि हाई कास्ट स्टेटस में बिलीव नहीं करता है। उसको लगता है कि स्पिरिचुअलिटी और इमोशनल प्योरिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बजाय इसके कि आप हायर कास्ट के हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है गुलाबो, जो कि रामचरण की माँ है और वाशर वुमेन है बुला शाह में। और वो स्टार्टिंग में अपने यूथ में काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल हुआ करती थी, बट टाइम ने और फिज़िकल वर्क ने उसको बहुत ज़्यादा एजड बना दिया है और अब वो सोहिनी से काफ़ी ज़्यादा जेलस फील करती है क्योंकि सोहिनी काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है, इसलिए वो उससे बहुत ज़्यादा जेलस फील करती है। बिलीव करती कि वाशरमैन और वाशर वुमेन जो हैं वो हाई है रैंक में, कास्ट सिस्टम के आउटकास्ट से ज़्यादा हाई है वो। और वो अक्सर ही रामचरण को भी इस चीज़ के लिए डांटती है कि वो अपना टाइम बाका के साथ कभी स्पेंड ना करे। एक तरह से गुलाबों को बहुत ही लालची विमेन की तरह से प्रेजेंट किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है रामचरण, जो कि एक वाशरमैन है और गुलाबों का सन है और बाका का फ्रेंड है। और वो और छोटा एक इसमें कैरेक्टर है, वो दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त हैं बाका के। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है रिक्शा ड्राइवर का, जो कि एक मुस्लिम है। मीन्स वो जो हिंदू कास्ट की जो हायरार्की है इसके इससे जस्ट अलग है वो। और जब वो ड्राइविंग करता है तो वहाँ पर वो बाका का कन्फ्रंटेशन देखता है किसी एक अपर कास्ट के मैन के साथ, जिससे बाका टच हो जाता है और बहुत ज़्यादा वो बाका को इंसल्ट करता है। देन वहाँ रिक्शा ड्राइवर पहुँचता है और वो जब टच्ड मैन को देखता है जिसको टच किया है बाका ने, उसके अब्यूसिव बिहेवियर को देखता है तो उसको बहुत ही बुरा लगता है और वो इसके बाद बाका को सपोर्ट करता है, उसको कन्फ्रंट करता है, उसको कंफर्ट देता है और इनकरेज करता है बाका को कि वो काम रहे, वो चुप रहे और रिवेंज लेने की ना सोचे। और जब ये सब इंसिडेंट हो जाता है इसके घंटों बाद भी बाका सोचता रहता है उसी रिक्शा ड्राइवर के बारे में, उसकी काइंडनेस के बारे में और उसकी केयर के बारे में। एक्चुअली इसमें रिक्शा ड्राइवर को बहुत ही काइंड और जेन्युइन पर्सन दिखाया गया है। अब चलिए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं।
तो इस नॉवेल की कहानी शुरू होती है बुल्ला शाह के एक छोटे से टाउन में।
भाखा, जो कि इस नॉवेल का सेंट्रल कैरेक्टर है, उसके दिन की शुरुआत होती है अपने पापा की चीख सुनकर। उसके पापा उसको शाउट करते हैं, उसको डांटते हैं कि वो अभी तक सोकर क्यों नहीं उठा और उसको अब अपने वर्क पर जाना चाहिए। तो यहाँ पर इस एपिसोड के बाद हम देखते हैं कि उनकी रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी नहीं है। उन दोनों के बीच जो बाप बेटे का रिश्ता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं, वो टेंस है। जस्ट बिकॉज कि भाखा की मदर अब गुजर चुकी हैं और लाखा जो कि उसके फादर हैं वो बहुत ज़्यादा लेजी हो चुके हैं और वो सारी जिम्मेदारी का बर्डन अपने बड़े बेटे भाखा पे डालना चाहते हैं। दूसरी तरफ भाखा जो है वो अब ब्रिटिश जो रूल्स हैं उनको पसंद करता है, ब्रिटिश को बहुत ज़्यादा एडमायर करता है और वो ये सोचता है कि वो उनके जैसा उसको बनना चाहिए या उनकी तरह वो बन सकता है, इसलिए वो अक्सर देर में सोकर उठता है, जिस वजह से उसके फादर उस पर चिल्लाते हैं। भाखा अपने फादर के इस बिहेवियर को इग्नोर करता है और बाद में वो एक हाई कास्ट मैन जिसका नाम चरत सिंह होता है उसके लिए टॉयलेट क्लीन करने चला जाता है। चरत सिंह एक फेमस हॉकी प्लेयर हैं और वो भाखा से वादा करते हैं कि वो आज शाम को उसको एक हॉकी स्टिक देंगे। भाखा बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और उनसे मिलने के लिए एग्री हो जाता है।
भाखा अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी फील करता है और अपनी मॉर्निंग ड्यूटी को कंप्लीट करके वो घर पे अपने जाता है। एक्चुअली में वो बहुत ज़्यादा प्यासा रहता है, बट सैडली उसके घर पे कोई पानी नहीं होता है और उसकी सिस्टर सोहिनी कम्युनल वेल से पानी लेने के लिए चली जाती है। यहाँ पर कम्युनल वेल पर सोहिनी आउटकास्ट की लाइन में लगकर पानी के लिए वेट करती है। तभी वहाँ पर टेम्पल के प्रीस्ट पंडित कालीनाथ आते हैं और सोहिनी को वाटर में हेल्प करते हैं। एक्चुअली वो सोहिनी से थोड़ा सा अट्रैक्ट हो जाते हैं, इन्फेचुएट हो जाते हैं और वो उससे कहते हैं कि वो उसी शाम को आ करके उनके टेम्पल को क्लीन कर दे। सोहिनी एग्री हो जाती है और जल्दी ही पानी लेकर के अपने घर को चली जाती है। अब भाखा के घर पर भाखा के डैड लाखा अपने आप को बीमार फील करते हैं और भाखा से कहते हैं कि उसे टाउन क्लीन करना है और साथ ही साथ टेम्पल का कोर्टयार्ड भी क्लीन करना है। और यहाँ पर भाखा अपने सभी क्लीनिंग स्टफ को लेता है और टाउन की तरफ चला जाता है। नॉर्मली वो टाउन में बहुत ज़्यादा बिजी रहता है अपने क्लीनिंग टास्क में, बट यहाँ पर वो एक मौका निकाल लेता है, कुछ सिगरेट बाई करता है और कैंडीज बाई करता है और वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करता है कैंडीज़ को और वहाँ पर चलता रहता है। तभी वो एक हायर कास्ट मैन से एक्सीडेंटली टकरा जाता है। एक्चुअली भाखा अपनी, अ, Untouchable कॉल देना भूल जाता है। होता क्या था एक्चुअली में कि जो अनटचेबल्स होते थे उनको अपने चलने के पहले Untouchable कॉल देना होता था कि हम आ रहे हैं, आप साइड हो जाओ, जिससे कि कोई भी हायर कास्ट का मैन उनसे कभी टकरा ना सके।
और यहाँ पर भाखा ये चीज़ भूल जाता है और वो गलती से उस मैन से टकरा जाता है। अब वो मैन जो है बहुत ज़्यादा एंग्री हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा शोर मचा देता है। तभी वहाँ पर एक क्राउड इकट्ठा हो जाता है। भाखा यहाँ पर बहुत ज़्यादा एम्बेरस फील करता है। तभी भाखा का लक अच्छा होता है कि वहाँ पर एक मुस्लिम वेंडर आ जाता है अपनी बग्घी में और वो भीड़ को तितर बितर करता है। जैसा कि मुस्लिम जो है वो ये हिंदू की जो हायरार्की है, कास्ट हायरार्की, उससे बाहर होते हैं, तो वो Untouchable या इस चीज़ में नहीं आते हैं। तो वो मुस्लिम वेंडर जो होता है वो भीड़ को तितर बितर करता है और भाखा को और सभी लोगों को वहाँ समझाता है। बट जो हाई कास्ट का मैन होता है, जो कि भाखा से टकराया होता है, वो गुस्से में आकर भाखा को स्लैप कर देता है, थप्पड़ मार देता है। भाखा यहाँ पर बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है, बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है। बट वो जो मुस्लिम वेंडर होता है वो उसको समझाता है, कंसोल करता है और बहुत ज़्यादा काइंडनेस दिखाता है उसके प्रति। भाखा अब कन्विंस हो जाता है और वो नॉर्मल हो जाता है। इसके बाद वो अब टेंपल में काम करने के लिए चला जाता है और इस पूरे दिन में वो उस मुस्लिम वेंडर की काइंडनेस को कभी नहीं भूलता है और उसको अक्सर ही याद करता है जब वो टेंपल भी जा रहा होता है। और जब वो टेंपल अब जाता है तो इस बार वो अनाउंस करना नहीं भूलता है अन, अपनी Untouchable कॉल को। अब यहाँ पर टेंपल में जब भाखा यहाँ पहुँचता है तो यहाँ पर एक रिलीजियस सेरेमनी चल रही होती है। भाखा को इसमें इंटरेस्ट आता है और वो एक तरह से मंदिर में जा करके ही देखना चाहता है। अब वो धीमे धीमे से एक साहस जुटा करके, अपने अंदर साहस जुटा करके मंदिर की सीढ़ियों पर चढ़ जाता है और अंदर झांकने लगता है। तभी कुछ समय के बाद वहां पर एक डिस्टरबेंस होती है, एक लाउड वॉइस होती है और यहाँ पर वो देखता है कि सोहिनी और पंडित कालीनाथ हैं और जो वो कह रहा होता है कि पंडित कालीनाथ सोहिनी को असॉल्ट करना चाहते हैं, एडवांसेस लेना चाहते हैं, बट सोहिनी उनके एडवांसेस को मना कर देती है। तो पंडित कालीनाथ सोहिनी को अक्यूज करते हैं कि उसने उनको इम्प्योर कर दिया है। अब यहाँ पर एक क्राउड फिर से इकट्ठा हो जाती है और भाखा अपनी बहन सोहिनी को अपनी तरफ खींचता है और उससे पूछता है कि एक्चुअल में हुआ क्या था। तो सोहिनी बताती है, बहुत ज़्यादा रो रही होती है और वो बताती है कि प्रीस्ट ने उसके साथ क्या किया है। अब भाखा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो प्रीस्ट से इस सब का जवाब मांगना चाहता है, बट सोहिनी बहुत ज़्यादा एम्बेरस होती है और वो भाखा को ये सब करने से रोकती है। अब भाखा अपनी बहन सोहिनी को घर भेज देता है और उससे कहता है कि उसकी बाकी की बची ड्यूटी भाखा खुद से कर लेगा। भाखा बहुत ज़्यादा अपसेट होता है क्योंकि आज का दिन उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा था और बहुत सारी सैड थिंग्स उसके साथ हैपन हो चुकी थी। भाखा वहाँ पर्पसलेस होकर चलने लगता है और फिर कुछ घरों में जाता है खाना मांगने के लिए।
बट उस घर में कोई नहीं होता है तो भाखा उस घर के आगे सो जाता है। तभी वहाँ एक होली पर्सन आते हैं और उसको उठाते हैं। कुछ देर बाद वहाँ के ओनर भी आ जाते हैं उस घर के और भाखा को वहाँ देखते हैं और वो उस पर बहुत ज़्यादा, एक्चुअली एक लेडी होती हैं, वो भाखा पे बहुत ज़्यादा चिल्लाती हैं और उसे खाना देने के लिए मना कर देती हैं। इसके बाद भाखा उनको बहुत ज़्यादा कन्विंस करता है तो वो भाखा से कहती हैं कि वो उसे खाना देंगी अगर वो उनके घर के आगे का हिस्सा को क्लीन कर दे। भाखा यहाँ पर एग्री हो जाता है और वो आगे का हिस्सा उनके फ्रंट जो होता है उनके घर का उसको क्लीन करने लगता है। इसके बाद वो जो लेडी होती है वो भाखा पर कुछ डेरोगेटरी रिमार्क करती हैं, जिससे भाखा बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और वो अपने क्लीनिंग जो स्टेप्स होते हैं उसको वहीं छोड़ करके अपने घर को चला जाता है। अब यहाँ पर भाखा जब घर पे आता है तो उसके घर में सोहिनी और लाखा उसके फादर ये लोग होते हैं और उनका छोटा भाई राखा वो बाहर खाना लेने के लिए गया होता है। अब भाखा अपने फादर को बताता है कि इस तरह से एक हायर कास्ट मैन ने उसको थप्पड़ मार दिया सड़क के बीचों बीच में। अब भाखा का गुस्सा देख करके लाखा उसको एक स्टोरी शेयर करते हैं कि जब एक हाई कास्ट के डॉक्टर ने भाखा की लाइफ को सेव किया था, लेकिन इस स्टोरी से भाखा पे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। कुछ ही देर बाद राखा वहाँ फूड लेके आ जाता है। भाखा बहुत ज़्यादा हंग्री फील करता है, वो वहाँ पर खाना खाता है और उसके बाद अपने घर में अनाउंस करता है कि वो आज शाम रामचरण की छोटी बहन की शादी में जाएगा। अब यहाँ पे रामचरण के घर में भाखा अपने दोनों दोस्तों छोटा और रामचरण से मिलता है और वे दोनों नोटिस करते हैं कि भाखा कुछ टेंस लग रहा है, कुछ उसके अंदर चल रहा है, तो वो उससे सारी बातें बताने को बोलते हैं। भाखा अपनी सारी बातें उनको बताता है कि किस तरीके से उसके साथ आज क्या-क्या हुआ है। जो उसका दोस्त है छोटा, वो यहाँ पर जान जाता है कि भाखा काफ़ी ज़्यादा अपसेट है, तो उसको वो याद दिलाता है कि चरत सिंह के घर आज उसको मिलने जाना है, जो उसे एक हॉकी स्टिक देने वाले हैं। अब ये सब सुन करके भाखा थोड़ा सा सही फील करता है और इसके बाद भाखा चरत सिंह के यहाँ पर गिफ्ट लेने चला जाता है। बट जब वो चरत सिंह के घर पे पहुंचता है तो वहां पर उसको चरत सिंह नहीं दिखाई पड़ते हैं, तो वो एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाता है और वहीं पर उनका वेट करता है। कुछ देर बाद चरत सिंह वहां पर आते हैं और भाखा को टी के लिए, चाय के लिए इनवाइट करते हैं। और भाखा यहाँ पर जब उनके साथ चाय पीने जाता है तो वो भाखा को सारी चीज़ें छूने देते हैं, जैसे कि आउटकास्ट लोग को इम्प्योर समझा जाता था, बट चरत सिंह ऐसा नहीं फील करते हैं। वो भाखा को एक नॉर्मल पर्सन की तरह ट्रीट करते हैं, वो उसे इम्प्योर नहीं मानते हैं। इसके बाद चरत सिंह उसे हॉकी स्टिक देते हैं। अब इसके बाद भाखा बहुत ही ज़्यादा हैप्पी फील कर रहा था और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव था अपने इस बुरे दिन के बाद।
अब भाखा हॉकी के गेम में जाता है, वो बहुत ज़्यादा उत्साहित होता है गेम के लिए और वो पहला गोल भी करता है। बट जो अदर टीम का प्लेयर होता है वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और भाखा और उस टीम के बीच में फाइट होने लगती है और ये कब ख़त्म होती है जब इससे एक हाई कास्ट का प्लेयर हर्ट हो जाता है। भाखा उस बॉय को जब देखता है कि उसको चोट लग गई है तो जल्दी ही उसको उठा के उसके घर पहुंचाना चाहता है। बट यहाँ पर जब उसको घर लेके आता है भाखा तो उसका ग्रेटिट्यूड समझने के बजाय, उसको थैंक्स बोलने के बजाय उस बॉय की मदर भाखा को अक्यूज करती हैं कि उसने उनके बेटे को हार्म किया है और उनके बेटे को इम्प्योर कर दिया है। अब ये जो एक्यूजेशन होता है इससे भाखा का माइंड फिर से अपसेट हो जाता है और वो बुरी तरीके से बहुत सैड फील करके अपने घर को वापस लौट जाता है। अब जैसे ही वो घर पहुंचता है उसके फादर उस पर चिल्लाने लगते हैं कि वो पूरी दोपहर कहाँ था और उसको बैनिश करने की बात वो कहते हैं कि भाखा को उनके घर नहीं आना चाहिए। भाखा वहां से भाग जाता है और अपने घर से बहुत दूर एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाता है। अब यहाँ पर उसको एक ब्रिटिश मैन जो कि लोकल साल्वेशन आर्मी के लीडर हैं, जिनका नाम कर्नल हचिनसन है, वो उसको यहाँ पर मिलते हैं। अब जब कर्नल हचिनसन भाखा को बहुत ज़्यादा दुखी देखते हैं तो उसको चर्च में आने के लिए बोलते हैं। भाखा उनसे उनकी बात सुन करके, वाइट मैन की बात सुन करके सोचता है कि वो चर्च में जाएगा। अब भाखा कर्नल हचिनसन के साथ चर्च में जाता है। यहाँ चर्च में कर्नल हचिनसन बहुत सारी प्रेयर्स को पढ़ते हैं, रीड करते हैं, सॉन्ग को पढ़ते हैं, जिसके बाद भाखा बहुत ज़्यादा बोर फील करता है। बट तभी वहाँ पर कर्नल हचिनसन की वाइफ आ जाती हैं और जब वो देखती हैं कि उनके हस्बैंड एक आउटकास्ट के साथ बैठे हुए हैं, एक अदर कलर के पर्सन के साथ बैठे हुए हैं, तो वो बहुत ज़्यादा एंग्री हो जाती हैं और अपने हस्बैंड पे चीखने लगती हैं। भाखा कर्नल हचिनसन की वाइफ के गुस्से को बहुत ज़्यादा डीपली फील करता है और वहाँ से एक बार फिर से वो भाग जाता है। इस बार भाखा अपने टाउन से बहुत दूर रेलवे स्टेशन के पास भाग जाता है और यहाँ पर लोगों से उसको सुनाई पड़ता है कि महात्मा गांधी बुला शाह में आ रहे हैं, इसलिए वो क्राउड को ज्वाइन कर लेता है कि वो जिससे महात्मा गांधी की स्पीच को सुन सके। भाखा यहाँ पर महात्मा गांधी की स्पीच को सुनने चला जाता है और यहाँ पर महात्मा गांधी बात कर रहे होते हैं अनटचेबल्स के बारे में कि कैसे कैसे अनटचेबल्स लोग डिफ़िकल्टीज को फेस करते हैं और कैसे वो इस सब चीज़ों से अनटचेबल्स को मुक्त करना चाहते हैं। महात्मा गांधी अपनी स्पीच को फिनिश करते हैं अनटचेबिलिटी के खिलाफ लोगों को मैसेज देकर कि लोगों को अनटचेबिलिटी को अवश्य ही रोकना चाहिए।
और इसको बढ़ावा नहीं देना चाहिए। अब जब गांधी जी चले जाते हैं तो वहाँ पर दो एजुकेटेड इंडियन मैन, एक का नाम बशीर होता है जो कि एक लॉयर होता है और एक दूसरा होता है सरशार जो कि एक पोइट होता है। वो दोनों महात्मा गांधी की स्पीच को डिस्कस कर रहे होते हैं और बशीर यहाँ पर क्रिटिसाइज करता है गांधी जी के आइडियाज़ को, जबकि सरशार जो कि एक पोइट है डिफेंड करता है गांधी जी के स्पीच को और गांधी जी को। बट यहाँ पर भाखा बहुत ज़्यादा ट्राई करता है उनकी बातचीत को अंडरस्टैंड करने के लिए, क्योंकि उनके बहुत ही कॉम्प्लेक्स वर्ड्स होते हैं, बहुत कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ होते हैं, तो भाखा को बहुत ज़्यादा कोशिश करनी पड़ती है उनके सेंटेंसेस को समझने के लिए कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। बट यहाँ पर भाखा उनके कुछ वर्ड्स को कैच कर लेता है, जिसमें सरशार ने मेंशन किया था कि आने वाले टाइम में एक फ्लशिंग टॉयलेट इंडिया में आएगा, जिससे कि अनटचेबिलिटी से राहत मिल जाएगी और लोगों को अब हाथ से इन सबको हैंडल नहीं करना पड़ेगा, और जब वो ऐसा नहीं करेंगे तो अनटचेबिलिटी का भी अंत हो जाएगा। अब इससे भाखा को बहुत ही ज़्यादा होप मिलती है, वो रिगेन कर लेता है अपनी होप को और वो बहुत तेज़ी से अपने घर की ओर भागता है अपने फादर को इस बारे में बताने के लिए, अपने फादर को गांधी जी की स्पीच के बारे में बताने के लिए कि अब अनटचेबिलिटी का अंत हो जाएगा। और इस तरीके से ये नॉवेल यहीं पर ख़त्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको मेरे वीडियो की सभी नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.